हेलो दोस्तों, फेसबुक लाइव में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं रामनगर क्षेत्र के खंदेवरा गांव में यहाँ पे आई हुई हूँ। यहाँ से नेवरा है, नेवरा गांव में।
नेवरा।
यहाँ आप देख सकते हैं मेरे पीछे कितने लोग हैं। यहाँ पे झील झनझन जो चल रही है, क्योंकि यहाँ पे आके इतना सुंदर लग रहा है कि यहाँ से जाए ना, क्योंकि अभी तक पर्यटन विभाग में नहीं है, क्योंकि यहाँ के लोग कह रहे हैं कि आने जाने का गमन नहीं है, क्योंकि विकास नहीं है। विकास के कारण पर्यटन में आ जाए तो विकास हो जाए। यहाँ के इतनी अच्छी प्रकृति है, वातावरण भी अच्छा है। यहाँ जो झरना का पानी लोग पीते हैं, इससे कई तरह के लोगों का कहना है कि बहुत अच्छा होता है, इससे कोई रोगदाली नहीं होता, क्योंकि ये एक स्रोत है और ये स्रोत 12 महीना ऐसे रहता है। आइए हम लोगों से बात करते हैं कि क्या इतिहास है, कैसे यहाँ दशरथ घाट नाम पड़ा। क्या नाम है?
मेरा नाम ज्वाला प्रसाद।
ये दशरथ घाट कैसे पड़ा नाम?
जी जी मैं बता रहा हूँ।
क्या नाम दादा जी?
मेरा नाम जुगुल किशोर त्रिपाठी, मैं ग्राम नेवरा का रहने वाला।
कहाँ के रहने वाले हैं? कैसे नाम पड़ा ये?
ये दशरथ घाट जब त्रेता युग में जब भगवान वन गमन चले चित्रकूट के लिए, तब इसी रास्ते से गए हैं। तब ऊपर जो है उनको ज्ञात हुआ एक सीतापान स्थान है, इसी से आधा किलोमीटर सीतापान स्थान है। वहीं उन्होंने सीता माता को रोके और लक्ष्मण जी को रोके और वहीं जो है जल उद्गम किया। वहाँ भी जल झरना निकला। वहाँ जल उद्गम करने के बाद फिर यहाँ उनसे न बता करके कि उन्हें उनको शोक न हो, वो आए यहाँ पर दशरथ जी का तिलांजलि किया। प्रथम तिलांजलि यहाँ किया, पिंडदान किया। इसी वजह यह दशरथ घाट कत था। फिर पूर्वजों ने आश्रम बनाने के कारण दशरथ घाट कर दिया गया। इस वास्ते ये दशरथ घाट नाम से प्रसिद्ध आश्रम हुआ और ये त्रेता युग से जो है आज तक चला आ रहा है, ऐसे पूर्वजों ने बताया है। और यहाँ विष्णु भगवान की उन्होंने स्थापना है और गंगा जी की साक्ष्य में फोटो बनी हुई हैं। सब इसी प्रकार के जो है कई माने गवाह या उदाहरण यहाँ पर मौके पे हैं। इसी
यहाँ पे कितने रहस्यमय छिपे हुए हैं अभी तक और पर्यटन विभाग में नहीं आया।
पिंडदान।
ये रास्ता के कारण यहाँ जो है वन में भगवान वैसे ऐसे स्थान में जाते थे, इसलिए यहाँ जो है कोई स्थान का आवागमन का रास्ता नहीं है, इसलिए जो है रास्ते के वजह ये छुपा हुआ है।
मतलब मूल समस्या रास्ता और बिजली।
और धीरे धीरे लोग बाग आने लगे, कुछ श्रमिक लोग श्रम कर करके विकास बढ़ाने लगे, तो इसकी वजह कुछ स्थान का वो बढ़ा नहीं। ये तप भूमि थी, यहाँ एक महात्मा रहते थे, वो तप करते थे और कोई यहाँ आने जाने।
ये झरने की क्या खासियत है यहाँ पर आता?
ये झरने की खासियत यही है कि भगवान जो है सीता पान में सीता जी को रोके हैं, वहाँ अपने भ्राता लक्ष्मण को रोके हैं। वहाँ भी गंगा जी की फोटो और गौ की साक्षी वहाँ भी है। वहीं से जल फिर यहाँ उद्गम हुआ, जहाँ वहाँ से जल जो है माने नीचे नीचे आ करके फिर जल यहाँ भी उद्गम हुआ है। यहीं तिलांजलि किया, यहीं जल उद्गम हुआ, तभी से यह झरना चल रहा है। पहले सीतापान में उद्गम हुआ है, इसके बाद दशरथ घाट में। ये उनके पिंडदान के चिन्ह भी बने हुए हैं, ये बने हुए हैं।
हाँ दिखा दीजिए।
ये जो है ये पत्थर चट ऊपर से पत्थर गिरा है ना तो फूट गए हैं, नहीं वो 7 पिंडदान जो 8 ये किए हुए हैं। ये हाँ, वो चट्टान गिरने के वजह फूट गए हैं, नहीं यही जो है उनके चिन्ह पिंडदान के हैं।
ये जो चट्टानें गिरी है ना, इससे ये पिंड जो है फूट गए हैं, यही पिंड बने थे।
यही जगह
ये मूर्ति गंगा जी की है, नीचे से आके चाहे खींच लें।
हाँ अपनी
नीचे नीचे जाओ, नीचे जाओ तो फिर
और ये जल से अनेक बीमारियां ठीक होती हैं।
अब ये हाँ ये झरने यहाँ कई लोग जो है जैसे गैस की बीमारी है या लो ले जाते हैं लोग बाहर। ये गंगा जी जो है ये साक्षी हैं,
नजदीक से बता सकते हैं।
ये गंगा जी जो है ये हैं।
ये गंगा जी हैं, इन्होंने पिंडदान,
ये क्या है
ये जो है पिंडदान के चिन्ह बने हुए हैं। जो पिंडदान आप मिट्टी का आग में जला करके नहीं करते, वही ये पिंडदान जो है मैंने चिन्ह बनाए गए हैं।
और
और
और वहाँ विष्णु
यहाँ पे क्या क्या
वहाँ साक्षी
भगवान की मूर्ति रखी,
चीजें हैं?
जो है विष्णु भगवान हैं, यही ऊपर से खींच लिए जाए।
वहीं चले जाने चाहिए।
देखिए ये विष्णु भगवान है, वो विष्णु भगवान है। यहाँ पर लक्ष्मी जी थी, ये थी तो चट्टान गिरने के बाद उनकी टूट गई, नहीं वो पैर पकड़ करके वो लक्ष्मी जी बैठी थी, तो वो कोनो देवता है वो फूट फाड़ गए।
माता लक्ष्मी की मूर्ति मैंने वो उधर का है
वो लक्ष्मी जी वो तो लोग शंकर जी के बना रहे थे जो है लोग बाग जो है।
और जो ये पिंड रखे हैं।
ये विष्णु भगवान है, यही जो है क्षीर सागर में यहाँ लक्ष्मी जी थी, लक्ष्मी जी वाला चट्टान फूट गया और वो जो है विष्णु भगवान है वहाँ पर।
ये लेते हुए ये।
हाँ, तो शेष तैया पे जो है
और उसी समय भगवान जो है वहाँ शंकर भगवान की वो किए थे पूजा।
हाँ आप अब दादाजी हैं, भैया हमको बोले आप नीचे आएंगे कि ऊपर आए हैं? हम आ रहे हैं हैं।
जैसे अभी बोल रहे थे कि जल का क्या,
यहाँ कई औषधियों से मिल के ये जल यहाँ निकलता है, तो यहाँ से जो जल लेके जाते हैं और पीते हैं तो कई बीमारियाँ यहाँ से ठीक हो जाती हैं, जैसे कि गैस है और तमाम जैसे बीमारियाँ अंदर की पेट की हैं वो अच्छी हो जाती हैं। और बताते हैं कि पूर्वजों से बताए हैं कि ये जो अच्छा पूर्वजों का कहना है कि भगवान जो है रामचंद्र जी जो है फिर यहाँ शंकर भगवान की वो किया था, स्थापना किया था और उन्हीं की पूजा की थी और पिंडदान भी किया था, ऐसा पूर्वजों का कहना है।
मैं कहीं लगा लो तो आवाज आएगी ना, इसलिए। हाँ, तो चित्रकूट में कितने अब ऐसे रहस्य हैं ऐसे कि लोगों को अभी भी तक पता नहीं है, और वो पर्यटन में आ जाएगा तो उसका विकास होगा।
नहीं, जानकारियां तो हैं सबको, ऐसा नहीं है, लेकिन इधर कोई ध्यान नहीं देता। बहुत लोग आते हैं बाहर से कह के चले जाते हैं, डीएम साहब भी आए, एसपी साहब भी आए, अय्यर साहब भी आए थे, बहुत कुछ कर कह के गए थे, मगर जो है अभी तक कुछ हुआ नहीं।
कहने के बाद कुछ किया नहीं।
आप लोग मांग किए हैं कि यहाँ का विकास हो, आने जाने का रास्ता हो।
अब जो आते हैं उनसे कहते हैं, वहाँ भी गए तहसील में, सांसद विधायकों से भी कहा गया, आगे कह के चले जाते हैं, लेकिन कोई ध्यान नहीं देता।
सांसद विधायकों से भी कहा गया
और ये पत्थर हैं बहुत सुंदर हैं, इनमें भी मूर्तियाँ काफी हैं।
हाँ, अब इनका तो कुछ त्रेता युग की बनी हुई है, यहाँ कुछ ऐसी भाषाएं लिखी हैं कि जो है हम लोग पढ़ नहीं पा रहे हैं।
ये सब त्रेता युग की बनी हुई है।
यहाँ कुछ ऐसी भाषाएं लिखी हैं
कोई शंकर जी के लिंग के नीचे लिखी हुई है।
कि हम आइए अब वहाँ आप जा नहीं पाएंगे, नहीं आपको दिखाते, वो ऐसी भाषा लिखी है कि जो है वो शंकर जी की मूर्ति बनी है। आप चलना चाहें तो चल सकती हैं।
मुश्किल करता हूँ,
हाँ, तो वो देख उधर देखिए ना,
चप्पल उतार के चढ़ जाइए, चप्पल उतार के चढ़ जाइए।
नहीं चल पाएंगे। आप यहीं से बताइए।
वो देखिए, वो देखिए, वो वहाँ वो शंकर जी के लिखे ऐसी भाषा लिख रही है, दिख रही है,
वो शंकर जी के नीचे लिखा हुआ है ना, आ रहा इस सामने में आ जाएंगे, सामने में, सामने में नहीं आ रहा है ना, यहाँ से आए।
ऐसी भाषाएं लिखी हुई हैं कि जो हम लोगों के समझ में नहीं आता है। और कोई आए अपना देखे कि कब का क्या है, इसी से जानकारी होगी कि ये कब की हैं, क्या है, कैसा इसका इतिहास है, तभी पता पर चल पाएगा।
तो यहाँ पे पर्यटन कितने आते हैं अभी भी?
बहुत आते हैं, अक्सर लोग आते जाते रहते हैं।
अरे सावन के महीने में तो यहाँ 100-200 आदमी हैं।
बाकी रात सावन के महीने में इतनी भीड़ रहती है, कुछ कहेंगे आते ही जाते रहते दिन भर, शाम कई अधिकारी भी आए, ऐसा नहीं है, लेकिन और आते हैं कह जाते हैं, लेकिन जब उनका ट्रांसफर हो जाता है कोई सुनता नहीं है, फिर दूसरे आते हैं वो कह के चले जाते हैं।
कई अधिकारी आए यहाँ पर तो 4-6 तो डीएम यहाँ आ चुके हर वर्ष।
इसी तरह कई बार।
तो चित्रकूट इतना धर्म से है, इतना पर्यटन है, इसका भी विकास हो जाए।
जी जी, क्यों नहीं, अगर इसका विकास हो जाए तो और अच्छा हो जाए। चित्रकूट से ही तो जुड़ा हुआ है, राजा रामचंद्र जी इधर से तो गए हैं चित्रकूट।
यहीं से गए हैं।
तो इसलिए हम चाहते हैं कि अगर इसका विकास हो जाए तो
अब एक वहाँ पर जो है वहाँ भी लिखा हुआ है, वो गंगा जी की मूर्ति है, वहाँ पर भी लिखा हुआ है, परंतु
बहुत अच्छा हो जाए। अब आपको जाने में वहाँ दिक्कत होगी और नहीं वहाँ कई भाषाएं लिखी हुई हैं और उनका हमें ज्ञान नहीं है। कोई आके देखे समझे तब पता चल सकता है कि कब का क्या कैसे है, ये कौन सी भाषा है।
इस मौसम में यहाँ पे मेला वेला लगता है?
नहीं, वो खिचड़ी में मेला लगता था और 2-3 साल से कुछ धीमा हो गया है। खिचड़ी में तो खिचड़ी के दिन यहाँ जो है बहुत विशाल भंडारा होता है, मकर संक्रांति जिसको बोलते हैं।
मकर संक्रांति
तो आप लोग यहाँ पे आते हैं, जब घूमते हैं तो आपको किस तरह की?
हाँ, क्यों नहीं, बहुत अच्छा लगता है हमको। यहाँ तो लगता है कि यहाँ से जाएं ही ना, लेकिन अब मजबूरियाँ हैं कि घर तो जाना ही पड़ता है। और अक्सर हम लोग जो है आते जाते रहते हैं और देखते भी रहते हैं, ऐसा नहीं है। अब आप देखो यहाँ जो है मंगलवार है और मंगलवार के दिन देखो आपने देखा ही होगा श्रमिक लगे हैं, सब श्रमदान करते हैं यहाँ और इसी तरह सब लोग कर रहे हैं और बन रहा है प्रभु की इच्छा से।
दादाजी रुकिए, पकड़िए। दादाजी क्या बिन के लाए हैं अभी?
ये बहेर है।
बहेर।
हाँ हाँ, ये बहेर का पेड़ है।
ओ, ये किस काम में आता है?
<clears throat> ये इसको जिसका पेट खराब होता है ना, उससे दवा चूरन बनता है,
आओ नीचे, आओ नीचे, नीचे दादा ऐसे करिए। हाँ,
इसका चूरन बनता है। इसका
तो आप यहाँ पे घूमने भी आए, आप यहाँ पे आयुर्वेदिक दवाई भी ले लिए।
हाँ हाँ हाँ, यहाँ घूमने आए हैं और ये दवा है। इसी तरह की कई ऐसी दवा है यहाँ जो हमको जानकारी भी नहीं है, और जो जानकारी है वो यहाँ से ले जाते हैं।
ठीक है। जैसे अभी आप देखें कि जो क्षेत्रीय हैं यहाँ पे आए हुए हैं और यहाँ को जो रहस्य है, जो यहाँ लोग जितने जानते हैं उस हिसाब से लोग बताए हैं, मगर हमें भी यहाँ आने से इतना अच्छा लगा। और यहाँ पे हमारे लाइफ के माध्यम से आप लोग भी यहाँ दशरथ घाट घूमने आना और मनोरंजन करना, क्योंकि ये चीज़ बहुत अच्छी है, क्योंकि यहाँ पे सुंदरता या वातावरण बहुत अच्छा है। मैं अपना लाइफ यहीं से समाप्त करती हूँ।